हाय गाइस, आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी recipe, tarbuj ke chilke की इतनी टेस्टी recipe. सो गाइस हमारे यहाँ पे तो बहुत आंधी तूफान हुआ था, पूरा घर ना एकदम धूल मिट्टी, मतलब हर दिन ही पोछा लगा थे, लेकिन फिर भी इधर उधर धूल मिट्टी पड़ा हुआ था। और छत पे जो बर्ड्स था ना, उन लोगों को तो जैसे बर्ड्स को सीढ़ी के वहाँ पे रखे थे तो वो जगह भी पूरा गंदा हो गया था। तो सब साफ़ करके पोछा वोछा लगा के फिर आज खाना बनाएंगे। और पता है वेदर ऐसा है कि पोछा लगा ले रहे हैं बट सूख नहीं रहा है। तो गाइस इसीलिए फ़ैन ऑन कर दिया है। फ़िलहाल देखिए, ये देखिए तरबूज, और तरबूज को खा लिया और तरबूज के छिलके पड़े हुए थे, तो मैंने सोचा तरबूज की छिलके की recipe बनाते हैं। और इधर देखिए जिंदा मछली मम्मी लाई थी और बेटे के लिए आज ये बनाऊंगी आलू के साथ। हम बंगाली लोग मछली ज़्यादा पसंद करते हैं, जैसे चिकन वगैरह से भी मछली बंगाली बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि लंच में हम लोग डिनर में नहीं खाते मछली, बट लंच में ही चावल के साथ खा लेते हैं। और आज बनाऊंगी बेटे के लिए आलू डाल के जो मछली बनाती हूँ, हमेशा आलू डाल के वैसा ही मछली, क्योंकि उसे तो कुछ और अच्छा नहीं लगता, उसे आलू वाला <laughs> मछली ही अच्छा लगता है, तो इसीलिए उसके लिए बना दूँगी। और ये जो वाटरमेलन के जो मतलब तरबूज के जो छिलके हैं ना, तो ये छिलके तो हम लोग फेंक देते हैं, और फेंके हुए चीज़ बिना फेंके इसका इतना टेस्टी recipe बनता है ना गाइस, क्या बताऊँ। तो एकदम मैंने इससे पहले भी tarbuj ke chilke बनाए थे, बट इस टाइम मैंने ना उसमें श्रिम्प डाला। तो श्रिम्प जो डालने के बाद उसका जो टेस्ट होता है ना, जो प्रॉन है, तो वो डालने के बाद इसका टेस्ट ना एकदम बढ़ चढ़ गया है। तो इसीलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। और हमारे यहाँ पे तो जैसे मौसम फ़िलहाल सब ख़त्म हो गया, आंधी तूफान बारिश कुछ नहीं हो रहा है। और फ्रिज में थोड़ा सा मटर था और पावर भी नहीं था, तो मैंने सोचा फ्रिज में अगर ख़राब ना हो जाए तो सब मतलब मछली में डाल देते हैं थोड़ा सा मटर लेके। मटर अभी भी थोड़ा है, तो विंटर में मैंने स्टोर करके रखा था। और फ्रिज जब बंद होता है ना, जैसे पूरा दिन पावर नहीं था तो पूरा फ्रिज तो ऑफ ही था, तो फ्रिज का जो खा खाना वगैरह है वो खा लेना पड़ता है। जो जैसे ऐसे ऐसे होता है, कभी-कभी मौसम ख़राब होता है तो पावर नहीं रहता और चलता है ज़िंदगी में बहुत कुछ आता है, बड़ी-बड़ी मुसीबतें हम इंसान ही तो झेलते हैं ना। तो ऊपर वाला जो करता है अच्छे के लिए ही करता है, मैं सोचती हूँ। ऊपर वाले की मर्ज़ी के बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता। तो जो मर्ज़ी है वही होगा। तो फ़िलहाल आइए मैं बनाती हूँ वाटरमेलन के छिलके की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। तो उसको देखिए आलू और छिलके जो वाटरमेलन के है छोटा छोटा मैंने पीसेस काट लिया था और यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल के डाल दिया पाँच फोरन। ये जो सब्ज़ी बनाऊँगी ना, इसमें मैंने प्याज लहसुन नहीं डाला। तो गाइस ये ऐसी सब्ज़ी ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसीलिए देखिए बिना प्याज लहसुन और उसमें थोड़ा बहुत सीम डाल देती हूँ ना, एकदम झक्कास बन जाता है। तो गाइस तेल में देखिए आलू और ये जो वाटरमेलन का मतलब तरबूज का जो छिलका है मैंने डाल दिया, इसको थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी और फिर मैंने डाल दिया देखिए सेम। तो हम बंगाली लोग सेम को चिंगड़ी माछ कहते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर मैंने डाल दिया, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक, अदरक का पेस्ट और थोड़ा सा हरा मिर्च। तो सब कुछ डाल के अच्छी तरीके मसाला मतलब जितना भी है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। गाइस ये जो सब्ज़ी बना था ना, एकदम दिल खुश हो जाने वाला सब्ज़ी था और इतना पसंद आया सबको कि क्या बताऊँ। तो जो चीज़ हम लोग फेंक देते हैं और उसी को अगर हम लोग अच्छी तरीके से पकाए ना तो एकदम खाने लायक हो जाता है। जैसे छिलका, वाटरमेलन का छिलका हर कोई फेंक देता है, ये तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा नहीं, कोई बहुत ही कम होगा इंसान खाते, बट ऐसे अगर बनाएंगे ना तो बहुत टेस्टी टेस्टी जो सब्ज़ी या चिकन मटन सबको फेल कर देगा ये सब्ज़ी। तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कमेंट शेयर कीजिए, बहुत सारा प्यार दीजिए। तो बन चुका है ये सब्ज़ी। फ़िलहाल मैंने इसमें थोड़ा सा चीनी डाल दिया और थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा। तो गाइस देखिए एकदम सूखा सूखा मैंने बना लिया, इसमें थोड़ा सा धनिया मैंने डाल दिया, बस रेडी हो चुका है वाटरमेलन की टेस्टी टेस्टी सिम डाल के सब्जी। एकदम चावल के साथ खाने में तो परफेक्ट है ही और रोटी पराठे के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो गाइस अगर आप लोग वाटरमेलन फेंक देते हो तो ऐसे सब्जी बना के एक बार खाइए। सो गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करती हूँ।